राजस्थान के भरतपुर के गोपालगढ़ कस्बे में 2011 में हुई सांप्रदायिक हिंसा के मामले में मुख्यमंत्री bhajanlalsharma को मिली अग्रिम जमानत को रद्द करने के लिए गुरुवार को जयपुर की एक अदालत में याचिका दायर की गई। याचिकाकर्ता सावरमल चौधरी ने अपने वकील के जरिए जयपुर के अतिरिक्त जिला न्यायाधीश अनामिका सहारन की अदालत में दलील दी कि मुख्यमंत्री शर्मा को विदेश यात्रा के लिए अदालत की पूर्व अनुमति लेना सहित कुछ शर्तों के साथ मामले में जमानत दी गई थी। नमस्कार, मैं हूं शेख जूही, आप देख रहे हैं The Nagari News. मुख्यमंत्री इस समय निवेशकों से मुलाकात करने के लिए राइजिंग राजस्थान इन्वेस्टर समिट 2024 के सिलसिले में विदेश यात्रा पर हैं। याचिकाकर्ता के वकील ने बताया कि शर्मा भरतपुर के गोपालगढ़ में 2011 में हुई सांप्रदायिक हिंसा के मामले में एक आरोपी है। इस हिंसा में करीब 10 लोग मारे गए थे। मामले की जांच सीबीआई कर रही है। याचिकाकर्ता के वकील सागर चौधरी का कहना है कि मुख्यमंत्री को अदालत ने मामले में अग्रिम जमानत दी थी। उन्होंने अदालत के निर्देशों का उल्लंघन किया है क्योंकि वो इस समय विदेश यात्रा पर हैं। अदालत ने मामले की सुनवाई 24 सितंबर को तय की है। वहीं विधानसभा में विपक्ष के नेता tikaramjully ने भी bhajanlalsharma की विदेश यात्रा पर सवाल उठाए। उन्होंने सोशल मीडिया एक्स पर ट्वीट कर लिखा, मीडिया के माध्यम से जानकारी में आया कि अधिवक्ता श्री सावर चौधरी ने अदालत में याचिका दर्ज कर बताया कि मुख्यमंत्री श्री bhajanlalsharma ने गोपालगढ़ दंगों से संबंधित एफआईआर नंबर 5 2011 के चल रहे ट्रायल के बीच अदालत की अनुमति के बिना विदेश यात्रा पर अग्रिम जमानत की शर्तों का उल्लंघन किया है। इस मुकदमे में श्री bhajanlalsharma को 10 सितंबर 2013 को सशर्त अग्रिम जमानत दी गई, जिसमें न्यायालय के पूर्व अनुमति के बिना देश की सीमा के बाहर जाना अनुमत नहीं है। परंतु मुख्यमंत्री जी बिना अदालत की अनुमति के दक्षिण कोरिया और जापान यात्रा पर गए। उन्होंने आगे लिखा, मुख्यमंत्री जी अगर स्वयं इस तरह कानून से खिलवाड़ करेंगे तो जनता में क्या संदेश जाएगा। इस मामले पर मुख्यमंत्री जी को अपना पक्ष स्पष्ट तौर पर रखना चाहिए, जिससे सच जनता के सामने आ सके। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News. शुक्रिया।